इंडिया और साउथ आफरिका के टेस्ट मैच ने बनाया नया रिकॉर्ड इंडिया और साउथ आफरिका के बीच दो टेस्ट की सीरीज केली गई थी जहांपर तोनों ही टीम्स ने एक एक मैच जीत कर इस सीरीज को ड्रॉ कर दिया है कल ही इंडिया और साउथ आफरिका का जो दूसरा टेस्ट था वो रैप हुआ था जहांपर इंडिया ने साउथ आफरिका को साथ विकेट से मात दी इस मैंच ने वर्ल्ड रिकॉर्ड इसलिए बनाया है क्योंकि ये पहला ऐसा टेस्ट है जो मात्र 642 गें दे और उन सारे मैच इस का एक डिसाइडड रिजल्ट आया तो उसी सीरीज में जो दूसरा मैच आता है वो आता है और साउथ आफरिका को एक बार हार का सामना करना पड़ा था और जीत गए थी क्योंकि वो match Melbourne के मैदान में Sun 1932 में खेला गया था और वो जो test match था, पूरा का पूरा जो वो match था वो मात्र 6.56 गेंदों पर खताम हो गया था इसे श्रिंगला में अगर मैं तीसरे match की बात करूँ तो वो England और West Indies के बीच Bridgeton के मैदान पर खेला गया था जहां पर जो वो पूरा test था, वो सिर्फ 6.72 बाल्स में राप हो गया था जिसमें भी एक लियर विनर निकल के आया था जो कि टीम England थी, इसे श्रिंगला में चौथा match आता है और Australia और England के बीच, यानि कि Australia और England के बीच वो जो मैदान था, वो मैंचेस्टर का वो जो ग्राउंड था वहां पर भी जो test match था, वो बहुत जल्दी खतम हो गया था मातर 7.88 बाल्स में वो जो test match था, वो राप हो गया था और इसी श्रिंगला में जो पांचवा match आता है वो भी Australia और England का ही आता है, जो लॉट्स के मैदान पर खेला गया था और वो test match मातर 7.92 बाल्स में खतम हो गया था अब आप सब बताई कि इस पूरी लिस्ट में ऐसा कौन सा वो match है जो आपके लिए बहुत ही जादा special है हमें comment करके बताएं और ऐसी interesting videos के लिए चुड़े रहे क्रिकेट कांट्री के साथ